हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, बहुत बड़ी खबर आ रही है कर्मचारियों और पेंशन्स की सैलरी और पेंशन पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी RBI की तरफ से बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश जारी हुआ है, जो कि सभी कर्मचारियों और पेंशन्स की सैलरी पेंशन पर बहुत ज़्यादा फ़र्क डालने वाला है। तो ये वीडियो सभी कर्मचारियों और पेंशनर्स की सैलरी और पेंशन और फैमिली पेंशन पर बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। पूरे वीडियो को डिटेल में देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल पहली बार आए, यानी अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक विजिट नहीं किया या सब्सक्राइब नहीं किया, तो आपके वीडियो के नीचे आप देख सकते हैं सब्सक्राइब का एक रेड कलर का बटन है, उस पर सब्सक्राइब करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ आप हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए इस घंटे के निशान को ज़रूर हिट करिए, घंटे के निशान को ज़रूर दबाइए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारी वीडियोस को वॉच कर पाएंगे। इसके अलावा आप हमारे चैनल पर central government employees, state government employees, pensioners, family pensioners, defence, postal, railway, डाक, सभी टाइप के कर्मचारियों, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स हम लाते रहते हैं। चलिए आपको सीधा लेके चलते हैं उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। आप देख सकते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भारतीय रिजर्व बैंक की तरफ से 1 अप्रैल 2021 को आपके सैलरी और पेंशन के डिसबर्समेंट को लेकर जो है गवर्नमेंट सभी सभी कर्मचारियों को, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट को या वो सेंट्रल गवर्नमेंट को या ऑटोनोमस बॉडीज़ को, किसी भी टाइप के आप अगर आप एम्प्लॉइज़ और पेंशनर्स हैं तो उनके लिए RBI की तरफ से इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस जारी किए गए हैं, या बोल सकते हैं कि मास्टर सर्कुलर जारी किया गया है। वैसे तो आप सभी को पता है कि जो है सभी पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए RBI की तरफ से समय-समय पर यानी टाइम टू टाइम जो मास्टर सर्कुलर या बोल सकते हैं कि इंस्ट्रक्शंस है बैंक को, वो टाइम टू टाइम जारी होते रहते हैं। तो एक इंस्ट्रक्शंस जो बोल सकते हैं कि मास्टर सर्कुलर RBI की तरफ से 1 अप्रैल 2021 को फिर से जारी किया गया है, जहां पर पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के सेल जो पेंशन और फैमिली पेंशन है उसके डिसबर्समेंट के रिगार्डिंग बहुत ही महत्वपूर्ण इंस्ट्रक्शंस जारी किए गए हैं, जिसमें आप सामने अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। चलिए देख लेते हैं, काफ़ी बड़ा इंस्ट्रक्शंस है, काफ़ी बड़े इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं RBI को बैंकों के लिए। आप देख सकते हैं master circular disbursement of government pension by agency banks. अब चलिए आपको डिटेल में देखते हैं पूरा। आप देख सकते हैं ये मास्टर सर्कुलर जारी किया गया है सभी बैंक्स को, सब जो गवर्नमेंट पेंशन के लिए रिगार्डिंग। आप देख सकते हैं यहाँ पे इंट्रोडक्शन में कई सारी चीज़ें हैं, पहले वो देखिए। Payment of pension is Payment of pension to retired government employees including payment of basic pension, increased dearness relief and other benefits as and when announced by the government is governed by the rele- relevant schemes prepared by concerned ministries, department of the uh, department of government of India and state government से, यानी कि जो भी कर्मचारियों पेंशनर्स के जो भी उनकी बेसिक पेमेंट है, उनका बढ़ा हुआ महँगाई भत्ता है या अदर बेनिफिट्स जो हैं जो भी गवर्नमेंट के स्कीम के तौर पर उनको जो सभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ डिपार्टमेंट और स्टेट गवर्नमेंट ऑफ स्टेट गवर्नमेंट से जारी किए जाते हैं, उनके लिए यहाँ पे आप कई सारी चीज़ें देखेंगे। The this master circular consolidates important instructions on the subject issued by the Reserve Bank of India till March 31 2021. It does not replace or supersede any existing government instruction on the matter. उन्होंने साथ में ये भी बोला कि ये जो मास्टर सर्कुलर है वो किसी भी जो इंस्ट्रक्शन से इससे पहले के वो किसी को भी रिप्लेस या सुपरसीड नहीं करता है। The instruction issued by pension sanctioning authority of the central and state governments and circulated by RBI in the past will continue to remain in operation subject to changes being made by the competent authority. In case of any doubt or apparent contradiction, agency banks may be guided by the relevant government instructions. Contents of various circulars issued in this connection by the Reserve Bank of India are summarized here under. तो आप देख सकते हैं कि एक मास्टर सर्कुलर सभी कर्मचारियों और सभी बैंक्स को जारी किया गया है। पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के जो उनके बेसिक पेमेंट है या उनका बढ़ा हुआ महँगाई भत्ता है या जो अदर बेनिफिट्स हैं जो टाइम टू टाइम सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा और स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जारी किए जाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे गवर्नमेंट ऑर्डर्स जो डीए और डीआर का जो बढ़ता बढ़ा हुआ डीए और डीआर है उसके रिगार्डिंग में यहाँ कई सारी चीज़ें दी गई हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे in order to obviate the, uh, the time lag between issue of uh, DR orders and payment of DR to the beneficiary and to render expeditious service to senior citizens, the following actions are required to be taken. यानी कि जो बढ़ा हुआ महँगाई भत्ता है उससे सीनियर सिटीजन्स को या बोल सकते हैं कि जो पेंशन्स और फैमिली पेंशन्स हैं उनको तुरंत प्रभाव से दिया जाए बिना किसी टाइम की कमी को देखते हुए, बिना किसी टाइम के लैग को देखते हुए। उसी के रिगार्डिंग इंस्ट्रक्शंस बैंक्स को जारी किए गए हैं। वो देख सकते हैं दो यहाँ पर, it has been decided to discontinue the procedure of forwarding government orders in respect of dearness relief etcetera to pension paying agency banks. Agency banks may therefore act on the copies of government orders supplied by government to them through post, fax, Emails by accessing from the website and authorize their pension paying branches to make payment to the pensioners immediately. यानी जो आपका बढ़ा हुआ महंगाई राहत है उसको तुरंत प्रभाव से बिना किसी डेली के डिले के जो है देरी के पेंशनर्स को तुरंत के तुरंत प्रभाव से उनको प्रोवाइड कराया जाए। RBI की तरफ से इंस्ट्रक्शंस दिए जा रहे हैं। जो भी एजेंसी बैंक है आपकी, जो भी पेंशन जहाँ से आपका पेंशन आता है। और दूसरा आप देख सकते हैं all agency bank are advise to scrupulously follow all the guidelines instructions contained in various notifications of government central as well as states. यानी कि जो भी गाइडलाइंस या इंस्ट्रक्शंस हैं सभी कर्मचारी जो बैंक्स के लिए उनकी सैलरी और पेंशन के डिसमेंट, डिसबर्समेंट को लेकर या उनके बढ़े हुए महंगाई भत्ते या अन्य किसी बेनिफिट्स को लेकर उनको जो है तुरंत अच्छे से उनको जो फॉलो किए जाएँ सभी गाइडलाइंस और इंस्ट्रक्शंस को। आगे आप देख सकते हैं और भी कई सारी चीज़ें हैं। Timing of pension disbursement by agency banks, the pension paying bank will credit the pension amount in the accounts of the pensioners based on the instruction given by the respecting pension paying authorities. यानी जो भी पेंशन पेइंग अथॉरिटीज़ हैं उसके जो भी इंस्ट्रक्शंस है उसी के बेसिस को मान करके जो है उनकी पेंशन और फैमिली पेंशन है वो क्रेडिट की जाए। और भी इसमें कई सारी चीज़ें आप देख सकते हैं इसमें। इसके अलावा बहुत सारे पेंशन्स ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा ओल्ड हो चुके हैं या सिक हैं या डिसेबल्ड हैं या और भी कई सारी चीज़ें ऐसी हैं जो जिससे वो बैंक्स में आकर यानी फिजिकल तौर पर वहाँ पर प्रेजेंट नहीं हो सकते हैं, तो उस सिचुएशन में बैंक को क्या करना है वो भी RBI के द्वारा इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं। In order to take care of problems, difficulties faced by sick and disabled pensioners in withdrawal of pension, family pension from the banks, agency banks may categorize such pensioners as under. तो आप देख सकते हैं कि ऐसे पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर्स जिनको प्रॉब्लम्स है टेक केयर में, डिफ़िकल्टीज है उनको बीमारी में, या डिसेबल्ड पेंशनर्स हैं, पेंशनर्स या फैमिली पेंशनर्स में, तो उनको बैंक्स या एजेंसी बैंक्स है उनको किस प्रकार से अलग अलग टाइप से, दो टाइप से कैटेगराइज यहाँ पे कर रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पे pensioners who is too ill to sign a cheque unable to be physically present in the bank. पहला तो जो है कि आप जो है साइन नहीं कर सकते हैं या फिर फिजिकली प्रेजेंट नहीं हो सकते हैं बैंक में, उसके रिगार्डिंग यहाँ पर है। दूसरा आप देख सकते हैं pensioners who is not only unable to be physically present in the bank but also not even able to put his her thumb impression on the cheque withdrawal from due to certain physical defect incapacity. तो आप देख सकते हैं कि अगर आप चेक पर भी uh, या विड्रॉल नहीं कर सकते हैं किसी भी टाइप से फिजिकली प्रेजेंट होकर, तो उसके लिए भी एक अलग से बैंकों को इंस्ट्रक्शन जारी किए गए हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत सारे अलग-अलग इंस्ट्रक्शन जारी किए गए हैं। अगर आप हमें कमेंट में इसको यस करके बोलेंगे तो हम आपको इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, डिटेल में आप वहाँ पर पढ़ सकते हैं इसको, क्योंकि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। RBI की तरफ से इंस्ट्रक्शन जारी किए गए हैं। आप बाकी आप थोड़ा मैं डिटेल में बता देता हूँ। रिम्बर्समेंट ऑफ पेमेंट, पेमेंट्स के रिगार्डिंग भी है और इसमें अगर लाइफ सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें लाइफ सीक्रेट सर्टिफिकेट जो भी मिलना होता है वो भी आपके उसके रिगार्डिंग भी RBI की तरफ से है। जो सिंगल विंडो सिस्टम है जो पेंशन पेमेंट का रिम्बर्समेंट उसके रिगार्डिंग भी है। कस्टमर सर्विस के रिगार्डिंग में यहाँ पर कई सारी चीज़ें दी गई हैं और डिटेल में हर चीज़ यहाँ पर बताई गई है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप कमेंट में यस कर कर यस करना है आपको, कमेंट मत करके कमेंट में यस लिखना है आपको। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, डिटेल में आप जरूर पढ़िए इसे। बहुत ही काम की जो RBI के जो भी इंस्ट्रक्शंस होते हैं वो बहुत ही काम के होते हैं। इससे आपको अवेयरनेस होती है आपकी पेंशन, फैमिली पेंशन या किसी भी टाइप की सैलरी में आपको लेने में आपको अपने जो भी अ, अ, आपको अवेयरनेस होगी, जिससे आप सही समय पर अपनी पेंशन और पेमेंट बाकी जो भी बेनिफिट्स गवर्नमेंट की तरफ से प्रोवाइड कराए जाते हैं वो आप ले पाएंगे। तो वीडियो बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट था, डिटेल में इसको फिर से बोल रहा हूँ, डिस-, आप डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूँ, वहाँ से सीधा इसको डाउनलोड करिए, पढ़िए इसको, प्रिंट आउट निकाल लीजिए भले ही इसका, और वीडियो अच्छा लाइक करिए, इसको शेयर जरूर सभी के साथ करिएगा। ऐसी न्यूज़ अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.